तो हेलो एवरीवन, वापस आ चुके हैं हम एक नया ऑर्गेनिक का चैप्टर लेते हुए, नया नहीं जो हम पहले ही देख चुके थे, ठीक है। तो स्टार्ट करेंगे हमारा ये वाला चैप्टर। आप सबको पता ही है, मैं हूं Arpit from your favourite free learning platform, जहां पे आप सब पढ़ सकते हो physics, chemistry, maths, biology for absolutely free at LearnoHub.com। तो उम्मीद है कि आपने पह-, पिछला वाला वीडियो देखा होगा और उससे पढ़ के आए होगे। मेन चीज़ ये है कि तुमने पढ़ा होगा, ये मैटर करता है, ठीक है। और अगर पढ़ा है तो बहुत अच्छी बात है, और नहीं पढ़ा है तो भाई पढ़ लो, रिवाइज कर लो, क्योंकि ये वाले चैप्टर में, ये वाला अभी जो अपन वीडियो करने वाले हैं, इसमें हमारे पुराने कॉन्सेप्ट भी लगेंगे। तो चलो स्टार्ट करते हैं और अपनी जो नोट्स है उसको ज़रा देखते रहो और स्टार्ट करते हैं हमारा वीडियो पहले क्वेश्चन से इसके। तो देखो हमारा क्वेश्चन क्या कह रहा है, टेंथ क्वेश्चन है तुम्हारा और तुमने पहले करे हैं ना क्वेश्चन, ठीक है। चलो तुम्हारा क्वेश्चन कह रहा है an organic compound with the molecular formula, तुम्हें ये दिया है, एक ऑर्गेनिक कंपाउंड है, तुम्हें मॉलिक्यूलर फार्मूला ये दिया है, ठीक है। Forms two four D N P derivative, ठीक है, two four D N P derivative. अगर तुम्हें two four D N P derivative ही नहीं पता तो कैसे बनाओगे, बात ही आ जाती है। और पिछले में ट्रिक भी है पिछले कोई वीडियो में, तो देखिए आप वो वाला। फिर reduce Tollens reagent, Tollens reagent भी पता होना चाहिए। एंड अंडरगोज कैनिजारो रिएक्शन, अब कैनिजारो रिएक्शन भी पता होना चाहिए। चलो ऑन विगरस ऑक्सीडेशन, जब तुम क्या कर रहे हो, जब ऑक्सीडेशन कर रहे हो उस कंपाउंड का जो तुम्हें गिवन है, ठीक, it gives one two benzene di carboxylic acid, ठीक है, one two benzene di carboxylic acid, ठीक है, आइडेंटिफाई that compound, ठीक है। तो चलो हम बिल्कुल कंपाउंड को वो ढूंढेंगे, लेकिन पहले गिवन को और अच्छे से पढ़ते हैं, ठीक। क्या कह रहा है तुम्हारा, ये तुम्हें कंपाउंड दिया है, ठीक है, वो बना रहा है टू फोर डी एन पी बना रहा है, इससे भी हमें कंफर्म नहीं हो रहा कि हमारा ऑर्गेनिक कंपाउंड क्या है, लेकिन उसने बोला रिड्यूसेस टॉलेंस रिएजेंट। देखो तुम्हें दिया क्या है, तुम्हें दिया है गिवन दिया है तुम्हें सी नाइन एच टेन, ठीक है, और ओ दिया है, ठीक। अब हम गिवन को अच्छे से पढ़ो, पूरा समझ में आ जाएगा। देखो ये कह रहा है रिड्यूसेस टॉलेंस रिएजेंट, लेकिन हमें पता है कि जो टॉलेंस रिएजेंट है, टॉलेंस जो रिएजेंट है, ये हम आगे भी पढ़ेंगे, थोड़ा सा डीप में पढ़ेंगे इसको हम। टॉलेंस रिएजेंट जो है वो सिर्फ एल्डिहाइड को क्या करता है, रिड्यूस करता है, और Ketone को तो करता ही नहीं है। हम इनकी बात क्यों कर रहे हैं, क्योंकि ऑक्सीजन है, ठीक है, और कार्बोक्सिलिक एसिड की तो बात ही नहीं आती, ठीक। चलो इतना हो गया हमारा, एक हमने देखा। उसके बाद and undergoes Cannizzaro reaction. Cannizzaro reaction कब जा सकता है, जब भी, पहली चीज तो हमें यह पता चल गई, दूसरी चीज कैनिजारो रिएक्शन में क्या होती है कि नो अल्फा हाइड्रोजन, कोई भी अल्फा हाइड्रोजन प्रोडक्ट प्रेजेंट ही ना हो, किसके पास, या तो वो एल्डिहाइड हो या वो एल्डिहाइड हो या फिर वो Ketone हो। लेकिन एक चीज का पत्ता कट गया है, वो क्या है तुम्हारा Ketone, क्योंकि ये जो Ketone है ये क्या नहीं जाता, टॉलेंस रिएजेंट नहीं जाता। तो सिर्फ बात किसकी हो रही होगी इधर, एल्डिहाइड की। इतना समझ गए, ठीक है। तो ये जो कहीं ना कहीं ये वाला जो ग्रुप है ये एल्डिहाइड है, एल्डिहाइड है, लेकिन अब कितने नंबर चेन वाला वो नहीं पता। चलो आगे बढ़ते हैं हम। आगे क्या है, ऑन विग्रस ऑक्सीडेशन, अगर तुम उसका ऑक्सीडेशन करते हो तो तुम्हें क्या मिलता है, one two benzene di carboxylic acid. अब समझ गए हो तुम कैसे कि ये जो कंपाउंड है ये एरोमेटिक है, मतलब बेंजीन बोल दिया, ठीक है। तो बेंजीन तो ये हो गया, ये हो गया तुम्हारा बेंजीन। इसके पास होते हैं सी सिक्स एच सिक्स, मतलब छह कार्बन का हो गया। इधर कितने हैं तुम्हारे, नौ कार्बन है, और एक पे तो एल्डिहाइड प्रेजेंट है, ये हमने देख लिया। कितने हो गए, सात कार्बन हो गए। और क्या बोल रहा है, टू फोर, मतलब वन फोर, ये वन और ये टू, ठीक है। सेकंड पे क्या होगा तुम्हारा, बचता क्या है तुम्हारा, बचता है अब C H two C H three, यही बचता है। ऐसे होगा तुम्हारा ये कंपाउंड। तो ये वाला कुछ कंपाउंड प्रेजेंट होगा तुम्हारा कौन सा, with formula of C nine H ten O. इतना समझ गए हम, पूरी गिवन को देखते हुए समझे हम, ऐसा नहीं कि हमने देखा है हमने सिर्फ लिख दिया, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। कैसे करा है हमने, ये पूरा था टॉलेंस रिएजेंट क्या होता है, एल्डिहाइड बस देगा, और no L, no alpha hydrogen present होते हैं किसमें, कैनिजारो में। और एल्डिहाइड और Ketone की बात होती है कैनिजारो में, Ketone तो है ही नहीं, बचा एल्डिहाइड, तो एल्डिहाइड हमने लगा दिया। बचे क्या तुम्हारे पास, C H two C H three, ठीक है, हमने ये वाला कंपाउंड लगा दिया। तो चलो अब हम देखते हैं पूरी रिएक्शन क्या कह रही है, कि क्या कह रही है तुम्हारी, हमारा प्रोडक्ट कौन सा था, ऑर्गेनिक प्रोडक्ट ये था तुम्हारा, ये है तुम्हारा प्रोडक्ट जो हमें मिला C H O C H two C H three, ठीक है, ये है तुम्हारा प्रोडक्ट। चलो ठीक है, अब ये क्या क्या हो रहा है इसके साथ, ये two four D N P derivative बना रहा है। डीएनपी डेरिवेटिव क्या होता है, जब कोई भी रिएक्शन किसके साथ होती है जरा ये बताओ, जब कोई भी हाइड्राजीन जुड़ा हो H two N N H, किससे जुड़ा हो तुम्हारा, two four dinitrophenyl, two four dinitrophenyl से। ये अपन पढ़ चुके हैं तो भाई उम्मीद है पढ़ लेना अच्छे से, ठीक है। ये हो जाएगा टू और ये हो जाएगा तुम्हारा four, one two three four dinitrophenyl, ठीक है। अब क्या होगा इसकी रिएक्शन, चलो एक तो हो गया, दूसरा क्या कह रहा है, ये रिड्यूस हो रहा है टॉलेंस रिएजेंट में। टॉलेंस रिएजेंट क्या होता है, अब ये पढ़े हैं हम, क्या होता है तुम्हारा, सिल्वर नाइट्रेट के अंदर अमोनिकल सॉल्यूशन होता है, ठीक है, अमोनिकल सॉल्यूशन के अंदर सिल्वर नाइट्रेट होता है, N H three होल ट्वाइस, ये पूरा पॉजिटिव और ओ एच माइनस, ये होता है तुम्हारा टॉलेंस रिएजेंट। ये करता क्या है, ये माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है, ये हम पढ़ चुके हैं, माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। ये क्या करता है, ऑक्सीडाइज कर देता है। उसके बाद एक चीज और क्या हो रही है तुम्हारी, वो देखो तुम्हारा, अगर इसका तुम ऑक्सीडेशन करते हो तो तुम्हें तो सीधे प्रोडक्ट ही दिया है, अगर तुम इसका ऑक्सीडेशन करते हो तो तुम्हें क्या मिल रहा है, बेंजीन, बेंजीन यहीं से चालू होगा नंबरिंग सी ओ ओ एच। अब तुम्हें जहां घूमना है, ऊपर घूमना है ऊपर घूम जाओ, नीचे जाना नीचे घूम जाओ, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, इसको लिख देते हैं सी ओ ओ एच, तुम्हारा ये मिल रहा है, ठीक है। अब इन दोनों का हमें नहीं पता क्या बनेगा, ये तुम्हें पता है मगर क्योंकि हम पढ़ चुके हैं। हाइड्रोजीन जब किसी भी एल्डिहाइड के साथ रिएक्ट करता है तो क्या होता है, माइनस एच टू ओ निकलता है, वाटर निकलता है बाहर, और ये पूरा का पूरा कंपाउंड जाके जुड़ जाता है, ठीक है। कैसे जुड़ेगा ये देखो, ये हो गया बेंजीन, ये हो गया तुम्हारा बेंजीन, ठीक है। यहाँ पे क्या है तुम्हारा एल्डिहाइड है ना, तो एल्डिहाइड को मैं कैसे लिख सकता हूँ, C H double bond O से, इस ऑक्सीजन से ये हाइड्रोजन निकल जाते हैं, ये दिख रहा है तुम्हें दो हाइड्रोजन और एक ऑक्सीजन, ठीक है, ये निकल जाएंगे बाहर और क्या माने बन देंगे तुम्हें, वाटर मॉलिक्यूल, ठीक है। तो चलो क्या बचा, जो डबल बॉन्ड ओ से जोड़ता है एल्डिहाइड में, ऐसा होता है ना, सी डबल बॉन्ड ओ और ये एच, ये तो निकल गया, तो ये डबल बॉन्ड से जोड़ जाएगा तुम्हारा नाइट्रोजन, जोड़ दो नाइट्रोजन, हमने ऐड कर दिया। उसके बाद क्या है तुम्हारा एन एच और पूरा कंपाउंड सेम लगा दो तुम नाइट्रो ग्रुप सेकंड पे और फोर्थ पे। ये क्या बना तुम्हारा, ये क्या बना तुम्हारा, ये बना डेरिवेटिव। कौन सा डेरिवेटिव, डाई नाइट्रोफेनाइल डेरिवेटिव। कहां से बना, बेंजल्डिहाइड से, तो नाम क्या हो जाएगा, बेंजल्डिहाइड, बेंजल्डिहाइड, ठीक है। क्या है नाम इसका, नाम है क्या है इसका जरा बताओ, ठीक है, two four di nitro phenyl, answer ये बन गया। चलो अब आप देखते हैं कौन सा, अगर जब ये टॉलेंस रिएजेंट के से होता है रिड्यूस, तो ये बात हमें पता है, क्या पता है कि सिल्वर आयन निकलते हैं, पढ़ा हुआ है ये हमने, ठीक है, इसलिए बोल रहा हूं बार बार, ये पढ़ा है, सिल्वर आयन निकलते हैं जिसके कारण वो ऑक्सीडेशन शो करता है। बस तो बना दो इसको, ये क्या बनेगा तुम्हारा, देखो ये बन जाएगा तुम्हारा, इसको अपन ऐसे लिखते हैं नीचे, ये तो अपना पूरा गिवन ही था तुम्हें आंसर। इसका नाम क्या होगा, देखो किसको ऑक्सीडाइज कर देगा ये, जरा बताओ, माइल्ड ऑक्सीडाइजर है। यहाँ पे तो तुमने ज्यादा ही ऑक्सीडाइज करा था, जिसने इसको भी अल्कीन जो है इसको भी ऑक्सीडाइज कर दिया। ये सिर्फ किसको करेगा, ये करेगा एल्डिहाइड को, क्या देगा, सी ओ ओ आयन, ठीक है, ये कौन सा है तुम्हारा, कार्बोक्सिलेट आयन, ठीक है, कौन सा तुम्हारा, कार्बोक्सिलेट आयन। अब इसको बोल सकते हो क्या, बेंजोएट, बेंजोलिक एसिड होता है ना, जैसे हम एसिटिक एसिड में जब एच दे देता है तो एसिटेट बोलते हैं, बेंजोएट बोल सकते हैं इसको, ठीक है। ये क्या देगा, प्लस तुम्हारी सिल्वर आयन निकलेंगे, प्लस तुम्हारी एन एच थ्री गैस निकलेगी और वाटर मॉलिक्यूल निकलेगा, इतना तुम्हें पता है, ठीक है। ये होगा तुम्हारा पूरा रिएक्शन। लेकिन अभी तक हमने क्या करा है, इसकी, इसके नाम की बात नहीं करी है, तो इसका नाम बता दो अब जल्दी से, बहुत अच्छा लगेगा फिर बता पाए नाम, ठीक है। क्या होगा इसका नाम जरा बताओ। पहले पे जुड़ा है तुम्हारा ये, दूसरे पे जुड़ा है ये, तो देखो बस बाकी तो तुम्हें बाकी से मतलब है नहीं, तुम्हें पता है बेंजीन है, तो टू इथाइल पूरा क्या है तुम्हारा बेंजल्डिहाइड, बेंजल्डिहाइड, तुम्हें यही तो करना था फाइंड, ये तो उसने अपन को गिवन दिया था ना, ठीक है। क्या हुआ, आइडेंटिफाई द कंपाउंड, आइडेंटिफाई हमने कर लिया है, क्या है तुम्हारा two ethyl benzaldehyde, answer simple था ये, सारी की सारी तुम्हें गिवन था, बस तुम्हें ध्यान से पढ़ना है क्वेश्चन, बाकी तुमसे बन जाएगा। हम देखते हैं हमारा इलेवेंथ क्वेश्चन। अब देखो, अब वो बोल रहा है हमारा कि एन ऑर्गेनिक कंपाउंड ए, फिर से आ गया organic compound A, molecular formula तुम्हें दिया है C eight H sixteen O two, ठीक है। इसको मैं अगर देखना चाहूँ ना तो मैं एक फॉर्मूले से कंपेयर करना चाहूंगा कि क्या होता है, और हाइड्रोजन की जगह पे ही तो दूसरी चीजें जुड़ती हैं, है ना, हाइड्रोजन की जगह पे ही। अगर मैं इसको भी प्लस कर दूं तो क्या हो जाएगा, सी एट एच एटीन, ठीक है, तो सी एट एच एटीन, ठीक है। तो इसको मैं कैसे लिखता हूँ, C N H two N plus two, तो कहीं ना कहीं एल्केन सीरीज में आ रहा है कि नहीं आ रहा है, ठीक है। एन की जगह पे क्या हो जाएगा, नंबर ऑफ कार्बन एट, और ये हो जाएगा तुम्हारा कितना, एटीन हो जाएगा। चलो उसको छोड़ो अभी, उस पर ध्यान नहीं देना, ठीक। इसको मैंने एडिशनली बता दिया, ऐसे नहीं देखना। अब क्या है, was hydrolyse with hydro with है dilute sulphuric acid to give a carboxylic compound, carboxylic acid वाला कोई तुम्हें दे रहा है, वो कंपाउंड बना रहा है कार्बोक्सिलिक कंपाउंड, ठीक है। And an alcohol C oxidise of oxidation of C with chromic acid produces B, ठीक है। तो इसको हम फ्लो चार्ट की तरह देखते हैं सबको। ए तुम्हें दिया है, ठीक है, ए को जब तुम हाइड्रोलाइज कर रहे हो in the presence of dilute sulphuric acid, मतलब dilute H two S O four की प्रेजेंस में, तो तुम्हें क्या मिल रहे हैं, दो कंपाउंड मिल रहे हैं। कौन कौन से, एक तो मिल रहा है तुम्हें बी और एक मिल रहा है तुम्हें सी, ठीक है। और उन्होंने नाम भी बताए हैं, ए बी जो है तुम्हारा वो क्या है, कार्बोक्सिलिक एसिड, कार्बोक्सिलिक एसिड, और जो सी है तुम्हारा वो क्या है, अल्कोहल। अब वो कोई भी अल्कोहल हो सकता है, हमें पता नहीं। अब ऑक्सीडेशन ऑफ सी मतलब जब हम इसका ऑक्सीडेशन कर रहे हैं, ठीक है, with chromic acid. Chromic acid क्या होता है, इसको तुम ऐसे लिख सकते हो जैसे हम एच टू एस ओ फोर लिख सकते हैं तो H two C R O four, या फिर ऐसे भी लिख सकते हो C R O three in the presence of H two S O four, जैसे लिखना हो, ठीक है, क्रोमिक एसिड, तो तुम्हें क्या मिल रहा है, तो तुम्हें मिल रहा है बी। जब इसका हो रहा है क्या, और क्या हो रहा है, ऑक्सीडेशन, जब इसका कर रहे हैं हम ऑक्सीडेशन तो तुम्हें मिल रहा है बी, ठीक है। अब सी ऑन डिहाइड्रेशन, जब जो सी है हम उसका डिहाइड्रेशन करते हैं तो हमें क्या मिलता है, ब्यूट वन ईन। तो चलो हमें एक प्रोडक्ट मिल गया। अगर हम इसका क्या करते हैं, हाइड डिहाइड्रेशन, मतलब वाटर को रिमूव कर रहे हैं, मतलब क्या हो रहा है, माइनस एच टू लिख दूं मैं, तो तुम्हें क्या मिल रहा है, ब्यूट वन ईन, मतलब ब्यूट मतलब चार कार्बन, ये तो तुम्हें पता है। अब C H three C H two C H double bond C H two, but one ene मिल रहा है, इतना समझ गए हो, ठीक। Write equations for reaction involve. अब इतना सब हो रहा है, तुम्हें बताना है कि क्या क्या हो रहा है, इतना समझ गए ना, ठीक। चलो हम समझते हैं। अब ए है तुम्हारा, ए को तुम हाइड्रोलाइज कर रहे हो तुम्हें दो मिल रहे हैं, इनसे हमें मतलब नहीं, हमें क्या मिल रहा है। सी से बस ध्यान दो, सी पर ही, सी से ही तुम्हारा सब निकलेगा। अगर तुम अल्कोहल का डिहाइड्रेशन कर रहे हो तुम्हें ये मिल रहा है। और एक चीज और, अगर तुम इसका ऑक्सीडेशन कर रहे हो तो तुम्हें कार्बोक्सिलिक एसिड मिल रहा है। मतलब हमें एक चीज क्लियर हो गई, या तो ये एल्डिहाइड है या तो ये अल्कोहल है, ठीक, अल्कोहल है ये, हमें ये भी पता है। तो चलो अगर मैं क्या करूं, यहाँ पे डिहाइड्रेशन हो रहा था, अगर मैं इसका हाइड्रेशन कर दूं, मतलब एच टू ओ जोड़ दूं, एच टू ओ जोड़ दूं तो क्या होगा, जरा लगाओ हमारे लॉ पुराने वाले, क्या हो जाएगा, C H three C H two C H two C H two O H. कैसे हो गया ये, anti Markovnikov of reaction, negative part क्या होगा इसका, एच पॉजिटिव और ओ एच नेगेटिव, ये हमने जोड़ दिया इधर, तो हमारा क्या बन गया, ब्यूटेनॉल। ये क्या बन गया हमारा, ब्यूटेनॉल, ब्यूटेनॉल, ठीक है। अब अगर हमें चेक करना है तो हम कैसे करेंगे, अगर हम इसका वापस डिहाइड्रेशन कर देंगे H two S O four की प्रेजेंस में तो क्या होगा, ये वापस यही बना लेगा, तो हमारा ये तो सही है, ठीक है, इतना समझ गए हम। अब, अब क्या है, अब अगर हमें ये तो मिल गया सी, अब हमें चाहिए बी, और बी कैसे बन रहा है, जब तुम सी का ऑक्सीडेशन कर रहे हो, देखो ऑक्सीडेशन तो जरा कर दो इसका जरा ऑक्सीडेशन, ठीक है, और सी क्या, बी क्या है तुम्हारा, कार्बोक्सिलिक एसिड, तो ये कितने कार्बन वाला कार्बोक्सिलिक एसिड बनेगा, चार कार्बन वाला, ठीक है। देखो चार का बनेगा ये, देखिए देखो C H three C H two C H two C O O H ऐसे बनेगा, ठीक है। दो चीज आ गई हमारे पास, क्या आ गया हमारे पास, देखो ए था, ए जब टूट रहा था तो दो चीज बना रहा था, ठीक है, तो अगर हम इनको जोड़ें तो हम ए बना सकते हैं, हम उल्टा चल रहे हैं पूरा, ठीक है। पहले हमने सी देखा, सी से बनाया बी, अब इन दोनों को ऐड करके हम क्या बना सकते हैं, ए, ठीक है, इतना समझ गए। तो हमारे दो चीज कौन कौन से आए, देखो हमारा ए बी, ए क्या आया तुम्हारा, ए तो हमें निकालना है तो नहीं पता, बी क्या आया तुम्हारा, बी क्या आया तुम्हारा कार्बोक्सिलिक एसिड, वो आया तुम्हारा ब्यूटेनोइक एसिड, ब्यूटेनोइक एसिड, और सी क्या आया तुम्हारा, ब्यूटेनॉल। ठीक है, एक चीज जरा दिमाग की बत्ती जली कि नहीं जली, ब्यूट मतलब चार, ब्यूट मतलब चार, दोनों चार, फोर प्लस फोर एट, तो हम कहीं गलत नहीं चल रहे हैं। ये देखो तुम्हें क्या दिया है फॉर्मूला, एट, सी एट दिया है। बाकी अब हम देखते हैं, चलो देखो हम लास्ट में आ गए, ये सब हमें गिवन है, ठीक है। चलो अब हम बी और सी से मिलके बनाएंगे ए, मतलब बी प्लस सी हमें पता है, हम बनाते हैं ए। उल्टा चलते हैं, देखो क्या हो जाएगा, बी क्या है तुम्हारा, ब्यूटेनोइक एसिड, तो क्या हो जाएगा C H three C H two C H two C double bond O और ये ओ एच, कार्बोक्सिलिक एसिड को ऐसे लिख सकता हूं मैं, प्लस क्या है तुम्हारा ब्यूटेनॉल, ब्यूटेनॉल को कैसे लिखूंगा ओ एच, ठीक है, या एच ओ, एच ओ लिख लेना, क्या हो जाएगा C H two C H two, butanol है तो ये होगा दो तीन ये चार। अब क्या होगा, अब इससे तुम बनाओगे ए, और ए क्या होगा, यहां से तुम्हारा उठ जाएगा क्या, एक हाइड्रो ऑक्सीजन, ये तुम्हारा ओ एच ग्रुप, और यहां से तुम्हारा जुड़ेगा एच, निकल जाएगा ये वाला, ये ओ है ना, यहाँ पे एच है, ठीक है, ठीक, ये वाला तुम्हारा निकल जाएगा। क्या निकला तुम्हारा, माइनस एच टू ओ। क्या बचा तुम्हारे पास, एक ये वाला और इसके पास ऑक्सीजन ये वाला, मतलब क्या क्या बचा तुम्हारे पास, सी डबल बॉन्ड ओ, ठीक, यहां से ये निकला, यहां से ये निकला, तो ओ बच गया, ठीक। बस अब पूरे पूरे कंपाउंड को जोड़ दो, क्या बनेगा देखो, C H three C H two C H two और ये पूरा कंपाउंड, यहाँ पे क्या हो जाएगा C H two C H two, ठीक है, और क्या होगा तुम्हारा C H two C H three, ये हो गया। अब जरा गिन लो कितने कार्बन है हमारा, सही आया कि नहीं आया, ठीक, one two three four five six seven eight, आठ कार्बन है, सी एट हो गया हमारा। हाइड्रोजन को गिनेंगे तो लगभग कितना आएगा, सिक्सटीन ही आएगा, और ऑक्सीजन कितने तुम्हारे दो, तो ओ टू, तो ये हमारा प्रोडक्ट हमें यही तो गिवन था, ठीक है। इसका नाम क्या होगा जरा बताओ, इसका नाम क्या होगा जरा ये बता दो अब, ठीक है। ये क्या है, वन टू थ्री फोर, ठीक है, और ये कौन सा ग्रुप है तुम्हारा, एस्टर, ठीक है, एस्टर ग्रुप है ना ये, इसका नाम क्या होगा बताओ, नाम क्या होगा इसका जरा जल्दी बताओ, ठीक है। क्या लगता है इसमें, ओ एट, ओ एट लगता है ना, ये क्या है तुम्हारा ब्यूटाइल, पूरा का पूरा ब्यूटाइल, ठीक है, ब्यूटाइल, और ये क्या है तुम्हारा ब्यूटेनोएट, ब्यूटेन ओ एट, बस नाम हो गया तुम्हारा ये ब्यूटाइल ब्यूटेनोएट, ठीक है, ये हो गया। तो हमारा कंपाउंड कौन सा है ऑर्गेनिक, यही तो है वो, ठीक है। चलो अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे हमारा। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है हमारा, arrange the following compounds in increasing order of their property as indicated, ठीक है, इंक्रीजिंग ऑर्डर में बताना है, जैसे जैसे वो तुमसे प्रॉपर्टी पूछते जा रहे हैं उसकी।
ठीक है, हम देखते हैं। पहला तुम्हें ये दिया है on the basis of reactivity बताना है towards H C N, H C N की तरफ। दूसरा तुम्हें एसिड स्ट्रेंथ बताना है और थर्ड भी तुम्हें एसिड स्ट्रेंथ बताना है। ठीक है, तो इसके पहले तुम्हें कुछ चीजें पता होनी चाहिए, हम पहले वो देखते हैं। देखो ठीक है, हमसे ये पूछा गया है ना, लेकिन हम देखते हैं कुछ चीजें क्या क्या है तुम्हारा कि कार्बोक्सिलिक एसिड है ना, कार्बोक्सिलिक एसिड वाला चल रहा है ना हमारा ये चैप्टर, एसिड स्ट्रेंथ उसकी तो पूछ रहा है। ठीक, कार्बोक्सिलिक एसिड है। अब ठीक है, उसमें होता क्या है, ये भी हमारा क्या देता है, मान लो C R O O H है, तो ये क्या देगा तुम्हें एसिड बनने के लिए, C R O O negative plus H positive, यही देगा तुम्हें एसिड स्ट्रेंथ में। ठीक है, तो अब खुद सोचो तुम, थोड़ा सा दिमाग लगाएंगे अब हम, कि यहां पे ऑक्सीजन और हाइड्रोजन साथ में थे। ठीक है, चलो स्टोरी से समझो, तुरंत आएगा समझ में। ऑक्सीजन और हाइड्रोजन साथ में थे, ठीक है, अब क्या होगा, बॉन्ड यहां से टूट गया, ठीक है, साथ में थे। अब हाइड्रोजन कहता है कि भाई तू ही रख अपनी नेगेटिविटी, मुझे नहीं चाहिए। तो ऑक्सीजन हो जाता है बहुत ज्यादा सैड, उसके ऊपर आ जाता है नेगेटिव चार्ज, और हाइड्रोजन मस्त पॉजिटिव हो जाता है एकदम फ्री बाहर। ठीक है, तो क्या बना ये, सी ओ ओ नेगेटिव बना। इतना समझ गए। अब तुम खुद सोचो, अब तुम किसके पास जाओगे, जो इसके ऊपर नेगेटिविटी आई है उसको दूर करे उसके पास जाओगे, या जो नेगेटिविटी और दे दे उसके पास जाओगे। मतलब कैसे, ठीक है, क्या हो, चेन है मान लो एक लंबी सी एच टू, ठीक है, यहाँ पे सी ओ ओ जुड़ा है तुम्हारा नेगेटिव, और यहाँ पर अब ठीक है, क्या किसके पास जाओगे तुम, जो इलेक्ट जो तुमसे नेगेटिविटी ले ले, और तुम घर पे जाते हो तो मम्मी से बोलते हो कि मम्मी ऐसा ऐसा हुआ, मम्मी तुम्हें समझाती कि सब अच्छा होगा, तो मम्मी क्या हुई तुम्हारी, वो तुमसे क्या ले रही है, नेगेटिविटी ले रही है कि भाई तू थोड़ा शांत हो जा, ले रही है मतलब तुमसे विथड्रॉ कर रही है। क्या कर रही है वो, विथड्रॉ क्या कर रही है, नेगेटिविटी। तो इलेक्ट्रॉन को तुम, इलेक्ट्रॉन को तुम नेगेटिविटी मानो, नेगेटिव मानो, ठीक है, ठीक है। तो ये क्या हो गया, नेगेटिव को विथड्रॉ कर रही है, तो ये क्या हो गया, अगर तुमसे इलेक्ट्रॉन विथड्रॉइंग ग्रुप जुड़ा है किससे, कार्बोक्सिलिक एसिड से, जो कि क्या है, नेगेटिव है। क्यों है, क्योंकि हाइड्रोजन छोड़ के चला गया, समझ रहे हो बात को, ठीक है। तो क्या होगा, ये जो नेगेटिविटी है ये स्टेबल हो जाएगी, क्योंकि कौन है तुम्हारे साथ, कौन खड़ा है, मम्मी खड़ी है, इलेक्ट्रॉन विथड्रॉइंग खड़ी है, नेगेटिव विथड्रॉइंग खड़ी है, ठीक है। तो क्या होगा, तुम अब होगा स्टेबल। अब वहीं पे डोनेटिंग ग्रुप, ठीक है, तुम किसी के पास गए, उसने क्या किया, अपनी खुद की चालू कर दी कहानी, मतलब इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप, मतलब वो तुम्हें नेगेटिविटी और दे रहा है, तुम उदास हो, तुम्हें और समझा रहा है, वो और समझा रहा है कि मेरे साथ भी होता है, ऐसा कुछ नहीं है, सबकी जिंदगी ऐसे, ये वो ये वो वाले लोग। तो ये क्या कर रहा है, तुम्हें नेगेटिविटी दे रहा है, नेगेटिविटी दे रहा है, मतलब इलेक्ट्रॉन को दे रहा है। तुमसे खुद का तो संभल नहीं रहा था, सी ओ माइनस तुमसे खुद का संभल नहीं रहा था, ठीक है, लेकिन अब वो और तुम्हें नेगेटिव देने वाला आ गया, तो क्या तुम स्टेबल हो पाओगे? स्टेबल नहीं होगे तुम, क्या हो जाओगे? अनस्टेबल हो जाओगे और चीजें सोचने लगोगे। तो सुनो, अब वैसे ही होगा इसमें, अगर कार्बोक्सिलिक एसिड से, ठीक है, वैसे ही समझो, अगर कार्बोक्सिलिक एसिड मतलब कार्बोक्सिलेट जब ये आयन बना रहा है नेगेटिव, उससे इलेक्ट्रॉन विथड्रॉइंग ग्रुप जुड़ा है, मतलब इलेक्ट्रॉन लेने वाला, इसके पास ये एक्स्ट्रा है, लेने वाला, तो क्या करेगा? स्टेबलाइज, स्टेबलाइज करेगा इलेक्ट्रॉन विथड्रॉइंग। और वहीं पे बात करें हम इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग की, तो ये क्या करेगा? अनस्टेबल करेगा। समझ गए इतना? इतना समझ गए ना, ठीक है। और मैं क्या बोलूं, अगर इलेक्ट्रॉन विथड्रॉइंग ग्रुप और इलेक्ट्रोनेगेटिव ग्रुप लगभग सेम काम करेंगे। इलेक्ट्रोनेगेटिव ग्रुप क्या करता है? इलेक्ट्रॉन को खींचता है अपने साइड, तो वो भी सेम काम करेगा। वो क्या करेगा? कार्बोक्सिलेट आयन को स्टेबल करेगा। इतना समझ गए हो? तो ये हो गया तुम्हारा एसिड वाला, ये हो गया तुम्हारा एसिड वाला, ठीक है। चलो हम इसका एग्जाम्पल अगर देखना चाहें विथड्रॉइंग का, क्या हो जाएगा? तुम्हारे जितने भी हेलोजन हैं वो विथड्रॉ करते हैं, वो लेते हैं इलेक्ट्रॉन, तुम्हारी नेगेटिविटी लेते हैं, तो उनको बुरा मत मानो, उसको अच्छा समझो। चलो अब हम बात करते हैं किसकी, देखते हैं हम रिएक्टिविटी की, कि कार्बन कार्बन कार्बन, यहाँ पे कार्बन, यहाँ पे कार्बन, और इससे जुड़ा है तुम्हारा सी ओ माइनस, ठीक है। वहीं पे सी सी, यहाँ पे सी ओ माइनस, ये दो वाला है, यहाँ पर सिर्फ जुड़ा तुम्हारा C H three C H two C O O H, ऐसे ग्रुप है। तो तुम खुद देख रहे हो, अब कोई आएगा, मान लो सी एन आया, सी एन क्या है तुम्हारा? न्यूक्लियोफाइल है। वो किस पे अटैक करना चाहेगा? वो करना चाहेगा इस पे अटैक, वो करना चाहेगा इस पे भी अटैक, और वो करना चाहेगा इस पे भी अटैक करना चाहेगा, बिल्कुल करना चाहेगा, ठीक है। अब इसमें क्या होगा, इसमें क्या होगा, इसे दिख रहे हैं कि ये तो ऑलरेडी बहुत लोगों से घिरा है भाई, तो मैं अटैक कैसे करूं? यहां पे तो बहुत सारे लोग हैं, मैं अटैक कैसे करूं? यहां पे सिर्फ दो लोग हैं और यहां पे सिर्फ एक ही ग्रुप है। तो क्या कहेगा वो, ये जो हाइड्रोजन है उनको तो मैं झेल लूंगा, लेकिन जो इतने सारे बल्कि ग्रुप हैं उनको मैं नहीं झेल पाऊंगा, ठीक है। तो क्या होगा, जो साइनाइड की जो रिएक्टिविटी है वो किस किस प्रति ज्यादा होगी? वन, ठीक है, मतलब पहले पे वो ज्यादा रिएक्ट करेगा, फिर टू पे करेगा, फिर वो थर्ड पे करेगा, सबसे कम करेगा टर्शरी वाले पे। मतलब इसमें हो क्या रहा है कि भाई हिंड्रेंस बढ़ गई, बल्कीनेस बढ़ गया, ठीक है। तो क्या होगा, जब बल्कीनेस बढ़ जाएगा तो जो साइनाइड है वो रिएक्टिविटी अच्छे से शो नहीं कर पाएगा, इतना समझ गए हम, ठीक है। तो दो चीज देख लिया हमने, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग और डोनेटिंग ग्रुप। विड्रॉइंग वाला तो तुम्हें पूरा अच्छे से कल क्लियर हो गया है, और इसमें क्या है, ज्यादा जहां पे भीड़ वहां पे कम रिएक्शन, ठीक है, और जहां पे कम होगी तुम्हारी भीड़ मतलब स्टेरिक हिंड्रेंस या बल्कीनेस, वहां पे ज्यादा रिएक्शन होगी। अब हम चलते हैं वापस हमारे क्वेश्चन की तरफ जो हमें देखना है। देखो पहला क्या पूछा है तुमसे, एसिटल्डिहाइड, एसीटोन, डाई टर्श, तुम्हें देखो क्या है, अब देखते हैं हम। पहले क्या है तुम्हें acetaldehyde, C H three C double bond O H, ठीक है। और उसके बाद क्या है तुम्हारा एसीटोन, फिर है तुम्हारा C H three C double bond O C H three, ठीक है। उसके बाद तुम्हारा क्या है, डाई टर्शरी ब्यूटाइल Ketone, ठीक है। तो चलो बनाते हैं इसको, Ketone है और डाई टर्शरी ब्यूटाइल कैसे बनाते हैं हम, सी यहां पे तीन तीन कार्बन जोड़ दो, यहां पर भी डाई टर्शरी है ना तो यहां पे तीन जोड़ दो, ठीक है। उसके बाद क्या है तुम्हारा मिथाइल टर्शरी ब्यूटाइल Ketone, मतलब एक साइड है तुम्हारा मिथाइल और दूसरी साइड है तुम्हारा टर्शरी ब्यूटाइल। तो चलो बनाओ, ये क्या है तुम्हारा, ये है तुम्हारा थर्ड वाला, ये है सेकंड, ये है फर्स्ट और फोर्थ आ रहा है। देखो ये क्या हो जाएगा, C H three C double bond O ketone. उसके बाद टर्शरी ब्यूटाइल लगाना है तो क्या लगाओगे, सी, यहां पर ये C H three C H three C H three. अब हाइड्रोजन तो तुम लगा ही सकते हो इसलिए इसमें नहीं लगाए थे, लेकिन लगा दे रहा हूं सी एच थ्री, समझ गए इतना, इतना तो आ गया तुम्हें समझ में। अब उनने पूछा है रिएक्टिविटी टुवर्ड्स एच सी एन, जो क्या देगा सी एन माइनस, तो वही तो अभी हम पढ़ रहे थे, सी एन माइनस किसके साइड ज्यादा रिएक्टिव होगा, आप तुम आंसर बताओ मुझे जल्दी से, क्या होगा। देखो इसको सी एन को बहुत सारे लोग दिख रहे हैं, वो क्या कर रहा है, लेकिन उसने इस पे ध्यान दिया, क्यों, इसके पास हाइड्रोजन ही हाइड्रोजन है, तो उस, उस उधर उसने क्या कहा था कि मैं हाइड्रोजन को झेल लूंगा, तो ये क्या होगा, सबसे ज्यादा रिएक्टिव होगा किसके साइड, पहले वाले के साइड। अब यहां पे आ जाओ, यहां पे आ जाओ, इसको क्या दिख रहा है, इनके अकॉर्डिंग देखना सबको, ठीक है। अगर ये अटैक इस पे करता है तो इसको कितने लोग झेलने पड़े हैं, वन टू थ्री फोर, चार बल्कि ग्रुप। यहां पे देखो one two three four five six, छह बल्कि ग्रुप। यहां पे कितने हैं, दो, और यहां पे तो एक है जो कि ना के बराबर है। तो देखो रिएक्टिविटी किसके साइड ज्यादा होगी, आंसर बताओ। तो पहला, पहले के साइड ज्यादा होगी रिएक्टिविटी, फिर होगी तुम्हारी सेकंड के साइड, क्योंकि यहां पे भी C H three C H three सिर्फ हाइड्रोजन ही ग्रुप है। अब यहां पे आ जाओ, थर्ड वाले में तीन सी एच थ्री है भाई, तीन सी एच थ्री मतलब सबसे ज्यादा बल्कि है ये वाला, पूरे एग्जाम्पल में सबसे ज्यादा बल्कि। उसके बाद है तुम्हारा ये वाला, तो सबसे ज्यादा रिएक्शन किसकी होगी, पहले होगी फोर के साथ और फिर होगी तुम्हारी थ्री के साथ, according to steric hindrance, according to bulkiness, ठीक है। किसके साथ रिएक्शन होगी, पहले फर्स्ट के साथ क्योंकि वहां पे हाइड्रोजन है, इसके पास सिर्फ दो सी एच थ्री है, फिर इसके पास एक सी एच थ्री है एक साइड और बाकी पूरा तुम्हारा बल्कि है उस साइड, यहाँ पे तो कोई जगह ही नहीं, समझ गए बात। तो ऑर्डर क्या होगा तुम्हारा, वन टू फोर थ्री, ठीक है, वन टू फोर थ्री। और ये क्या क्या है तुम्हारा, ये है तुम्हारा एसिटल्डिहाइड Ketone, तो इसको ऐसे भी लिख सकते हैं एसिटल्डिहाइड, ठीक है। फिर तुम्हारा Ketone, कौन सा Ketone है ये, ये तुम्हारा है एसीटोन। उसके बाद तुम्हारा क्या है, तुम्हारा di tertiary butyl ketone. Last में है तुम्हारा कौन सा, methyl tertiary butyl, methyl tertiary butyl ketone. समझ गए इतना, आ गया समझ में, आ गया होगा। चलो अब हम देखते हैं हमारा नेक्स्ट पॉइंट वाला कौन सा है। देखो नेक्स्ट पॉइंट क्या कह रहा है तुम्हारा, ये सब दिए तुम्हें, तुमसे पूछा क्या है एसिड स्ट्रेंथ। एसिड स्ट्रेंथ को हमने बहुत अच्छे से पढ़ा था। देखो क्या है, ये दिया है तुम्हें C H three C H two C H, इस पे जुड़ा है बी आर, ठीक है, और सी ओ ओ एच, ठीक है। फिर सेकंड वाला क्या दिया तुम्हें, सेकंड दिया है तुम्हें C H three C H, इस पे जुड़ा है तुम्हारा बी आर, और फिर सी एच टू और C C O O H. Third क्या दिया देखो, थर्ड कौन सा दिया है तुम्हें, थर्ड दिया है तुम्हें सी एच थ्री दो बार, C H three C H three, एक ही कार्बन पे जुड़े हैं सी एच, ठीक है। और क्या तुम्हारा उसी से जुड़ा है तुम्हारा कार्बोक्सिलिक ग्रुप, डन। उसके बाद क्या तुम्हारा C H three C H two C H two C O H, मतलब कि C H three C H two C H two C O O H, इतना समझ गए हो ना, ठीक है। ये तुम्हें ये सी ओ एच उससे जुड़ा है, ठीक है। अब क्या होगा, हमने क्या बोला था, जो हेलोजन है क्या होता है वो माइनस आई, माइनस आई। एक और चीज क्या होता है वो इलेक्ट्रॉन विथड्रॉइंग ग्रुप, बात करी थी अभी हमने, ठीक है। तो भाई अगर कार्बोक्सिलिक आयन मतलब कार्बोक्सिलिक जो ग्रुप है वो जिस कार्बन से जुड़ा है सेम कार्बन से तुम्हारा कौन सा जुड़ा है, जो इलेक्ट्रॉन जो नेगेटिविटी लेने वाला है, तो उसकी एसिडिटी क्या होगी, बहुत ज्यादा होगी। तो एसिडिटी इसकी ज्यादा होगी, किसकी, ए की, मतलब फर्स्ट की सबसे ज्यादा एसिडिटी होगी, ठीक है। वहीं हम बाकियों की बात करते हैं कि जो ब्रोमीन है, आयोडीन है, जुड़ा तो है लेकिन उससे एक साइड दूर है। अगर तुम्हारे घर में ही नेगेटिविटी दूर करने वाला है तो तुम ज्यादा स्टेबल रह पाओगे। अब तुमसे एक कदम दूर है या फिर दूर, थोड़ा दूर है तो तुम्हें जाना पड़ेगा, ठीक है। तो तब तक तो तुम सोचोगे ही ना ज्यादा, तो क्या हो जाएगा फिर सेकंड की एसिडिटी ज्यादा होगी। अब वहीं पे बात करते हैं हम किसकी, सी एच थ्री की।
वो क्या है, वो प्लस आई इफेक्ट देता है। प्लस आई मतलब इलेक्ट्रॉन को वो देगा, इलेक्ट्रॉन को वो देगा, मतलब नेगेटिविटी तुम्हें दे रहा है। समझ गए ये बात? तो देखो अब क्या होगा, ये वाला जो ग्रुप है ये कितने इलेक्ट्रॉन दे रहा है, एक, ये दो, और ये तो इसको देगा ही देगा, प्लस आई इफेक्ट। और यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे ऐसा होगा, और हमने ये देखा है कि यहाँ पे बल्कीनेस ज्यादा है, वो होता है कम रिएक्टिव, और यहाँ पे क्या होगा, ये जो एसिड है ये होगा वीक और ये होगा स्ट्रॉन्ग। ऐसे भी देख सकते हो कि ये ब्रांच चेन है और ये नॉर्मल चेन है। तो उसके बाद क्या होगा, एसिडिटी, फिर होगा तुम्हारा फोर, फिर होगा तुम्हारा थ्री। समझिए बात? इसको डिफाइन किससे किया हमने, प्लस आई और माइनस आई से, या फिर इसको बोल सकते हो तुम इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप या फिर इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप से, इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप से। समझिए बात, इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप, इतना समझ गया हो ना? ठीक है, चलो अब अपना नेक्स्ट पॉइंट देखो, क्या है नेक्स्ट पॉइंट। नेक्स्ट पॉइंट है कि बेंजोइक एसिड है, फोर नाइट्रो बेंजोइक एसिड है, ठीक है, और क्या तुम्हारा two three four di nitro benzoic acid, और फिर तुम्हें ये दिया है, तो उस पर हम ध्यान नहीं देते, हम देखते हैं किसका हमें निकालना क्या है। हमें निकालना है एसिड स्ट्रेंथ, ठीक है, हम देखेंगे। पहला है बेंजोइक एसिड, क्या होता है बेंजोइक एसिड? बेंजोइक एसिड होता है तुम्हारा सी ओ ओ एच, ये होता है। उसके बाद है तुम्हारा, ये हो गया पहला। दूसरा क्या है तुम्हारा, फोर नाइट्रो बेंजोइक एसिड, तो ये हो गया तुम्हारा बेंजोइक एसिड, ठीक है, ये हो गया बेंजोइक एसिड। ठीक, one one two three four, तो फोर पे जोड़ दो, क्या हो जाएगा, एन ओ टू, ठीक। फिर होगा थर्ड क्या है तुम्हारा, थ्री फोर डाई नाइट्रो, ठीक है, थ्री फोर डाई नाइट्रो क्या है, बेंजोइक एसिड है, सी ओ ओ एच, थ्री बोल रहा है तो यहाँ पे थ्री होगा एन ओ टू, ठीक है, और फोर एन ओ टू, ये हो गया बेंजोइक एसिड। अब उसके बाद क्या तुम्हारा फोर मेथॉक्सी बेंजोइक एसिड, क्या है तुम्हारा four methoxy, four methoxy, methoxy को कैसे पढ़ोगे, एक ऑक्सीजन एक मीथेन, मतलब एक कार्बन वाला, लगा दो यहाँ पे सी ओ ओ एच, और फोर मेथॉक्सी मतलब O C S three, one two three four. इसमें पूरा खेल किसका है, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप का और इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप का, ठीक है। तो जरा बताओ इसमें अब क्या होगा, कौन सा डोनेटिंग है कौन सा विथड्रॉइंग है, जरा आंसर बता दो इसका। बता पाए, लिख लिया ना कि नहीं लिखा? देखो क्या होगा अब आंसर देखो, जितने भी नाइट्रो ग्रुप होते हैं, जितने भी नाइट्रो ग्रुप होते हैं, ठीक है, वो क्या होते हैं, E W G, E W G, इसका मतलब क्या है, इलेक्ट्रॉन विथड्रॉइंग ग्रुप, ठीक है। और ये जो है तुम्हारा O C H three O R वाले ग्रुप, ये क्या है तुम्हारा, ये होता है इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप, ये इलेक्ट्रॉन को डोनेट करते हैं, ठीक है। तो जो डोनेट करेगा वो क्या होगा, अनस्टेबल, समझ गए, वो अनस्टेबल होगा। और जो ले लेगा वो क्या हो जाएगा, स्टेबल। तो देखो यहाँ पे दो इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग है, यहाँ पे एक इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग है, और यहाँ पर तो एक भी नहीं है। तो अब ऑर्डर तो तुम जल्दी से बता दो, ये है थर्ड, ये है सेकंड और ये है फोर्थ वाला। ऑर्डर तो, तो अब तुम ये वाला का आंसर तुम दो दो दे दो तो मजा आ जाएगा इसका आंसर, ठीक है। क्या होगा देखो, तीन विथड्रॉइंग ग्रुप है, मतलब कि स्टेबल ही स्टेबल, तो ये क्या हो जाएगा तुम्हारा थ्री। फिर क्या होगा, एक विथड्रॉइंग ग्रुप है, ती दो नहीं है तो ठीक है, एक तो है, वो संभाल लेगा, तो क्या हो जाएगा तुम्हारा टू। उसके बाद क्या होगा, ये तो डोनेटिंग है, इससे अच्छा तो ना ही हो कोई तो अच्छी बात है ना, ठीक है, इससे अच्छा ना ही हो कोई तो अच्छी बात है भाई, तुम्हें टेंशन देने वाला नहीं हो उससे अच्छी बात है, और क्या होगी, ठीक है। ये क्या जाएगा वन। उसके बाद तुम्हारा आएगा आखिरी में, अब कोई नहीं चल रहा तो सही काम चला लो, क्या हो जाएगा तुम्हारा फोर, बस आंसर, ठीक है। ये होगा तुम्हारा ऑर्डर, ठीक है। बात को बस तुम्हें इतना याद रखना है, एक हिंड्रेंस का और एक तुम्हारे क्या है electron withdrawing plus I minus I वाला, बस वो याद रखना है, बाकी तो तुम कर लोगे मेरे को पता है, ठीक है। चलो हम देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट हमारा। अब हमारा नेक्स्ट पॉइंट, नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा है कि give simple chemical test to distinguish between the following pairs of compounds, ठीक है। तो तुम्हें कुछ पेयर्स दिए हैं, तुम्हें कुछ टेस्ट के नाम बताने हैं जिसके बीच में तुम, जिसको करके तुम क्या कर सकते हो, इस कंपाउंड को डिस्टिंग्विश मतलब डिफरेंट डिफरेंट वे में बता सकते हो कि हाँ ये वाला प्रोपेनॉन है, ये वाला प्रोपेनल है, तो ऐसे तुम्हें टेस्ट बताने हैं, ठीक है। सबसे पहले तुम्हें पता होना चाहिए रिएजेंट, तो हम रिएजेंट देखते हैं कि कौन सा क्या शो करता है क्या नहीं करता है, ठीक है। चलो देखो, ठीक, रिएजेंट में सबसे पहले क्या आता है हमारा टॉलेंस रिएजेंट। टॉलेंस रिएजेंट इसके बारे में नहीं बताऊंगा क्योंकि अपन पहले पढ़ चुके हैं और अब तुम्हें पता होना चाहिए, बस इतना जानो कि अमोनिकल सॉल्यूशन होता है किसका, सिल्वर नाइट्रेट का, ठीक है। इसमें क्या होता है, इसमें एल्डिहाइड को शो करता है, ये एल्डिहाइड की प्रेजेंस शो करता है, लेकिन Ketone की नहीं करता, Ketone की नहीं करता, इसकी करता है, इसकी नहीं करता, ये हमें पता है, ठीक है। चलो ये तो पहला हो गया। दूसरा कौन सा होता है तुम्हारा, फेलिंग सॉल्यूशन। फेलिंग्स सॉल्यूशन, ये असल में सॉल्यूशन नहीं, ये एक मिक्सचर है। मिक्सचर है किस किस का, फेलिंग्स ए, फेलिंग्स ए, ठीक है, प्लस फेलिंग्स बी का। अब ये ए और बी के अंदर क्या है, फेलिंग्स बी का। ए और बी के अंदर क्या है, ए के अंदर होता है तुम्हारा aqueous solution of copper sulphide plus इसके अंदर क्या होता है तुम्हारा sodium potassium tartrate, sodium potassium सोडियम पोटेशियम टार्ट्रेट, इसका सॉल्यूशन होता है। अब टार्ट्रेट क्या होता है, चार कार्बन का, जिसके ऊपर दो तुम्हारे कौन से होते हैं, कार्बोक्सिलिक ग्रुप, और दो तुम्हारे होते हैं एल्कोहल ग्रुप। मतलब मैं उसको ऐसे लिख सकता हूँ, देखो इसको अलग से लिख ले रहा हूँ, एक दो तीन ये चार, यहाँ पे होता है C O O H, C O O H, यहाँ पे क्या होता है H O H O H H, ठीक है। इसकी जगह को क्या रिप्लेस कर दे, एक को कर दे के और एक को कर दे एन, तो इसको क्या बोलोगे तुम, सोडियम पोटेशियम टार्ट्रेट, इसका सॉल्यूशन होता है, ठीक है। ये क्या देता है, ये भी एल्डिहाइड की प्रेजेंस देता है, और क्या कलर देता है तुम्हें फिर, पिंक कलर, पिंक कलर का सॉल्यूशन देता है। इतना समझ गए तुम, ठीक है, चलो ठीक। उसके बाद एक होता है सिफ्स बेस, ये हम पहले पढ़ चुके हैं। क्या होता है तुम्हारा सिफ्स बेस, ठीक है, ये भी रिएजेंट होता है। अब इसका थोड़ा सा कहानी बहुत अच्छा है। इसमें क्या रहता है कि जब तुम SO2 gas को पास करते हो किसके ऊपर से, अब इसमें नाम से फंस जाओगे तुम, देखो पैरा रोजा रोज एनिलीन, रोजा से एनिलीन, रोज एलिलीन हाइड्रोक्लोराइड, हाइड्रोक्लोराइड्स के। अब ये क्या होता है सर, ये कौन सा लिख दिया, देखो मैं बता रहा हूँ कि जब एक ऐसा कुछ प्रोडक्ट होता है, देखो ये है तुम्हारा कौन सा, ये तो हो गया तुम्हारा एनिलीन एन एच टू, ठीक है, और यहाँ पे भी तुम्हारा जुड़ा हो एक aniline N H two, double bond benzene, ठीक है, इससे जुड़ा हो तुम्हारा एन एच टू और C L minus, C L minus, समझ गए इतना। देखो इसको कैसे पा, या अब तुम ट्रिक है इसकी भी, कोई दिक्कत नहीं, सब समझ में आएगा और अच्छे से आएगा। देखो ये क्या है, जब इसकी एन एच टू है और यहाँ पे तुम्हारा सी एल माइनस तुम अलग से भी लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। जब एस ओ टू गैस तुम इस सॉल्यूशन के ऊपर से पास करते हो तो तुम्हें क्या मिलता है, सिफ्स बेस मिलता है। ये क्या होता है, ये Ketone की रिएक्शन नहीं देता, Ketone के साथ कोई रिएक्शन नहीं देता ये, लेकिन एल्डिहाइड के साथ देता है, एल्डिहाइड के साथ देता है। इतना समझ गए हो, इतना समझ गए हो, ठीक है। चलो अब वहां पे फंस जाओगे तुम यहाँ पे याद करने में, लेकिन अपन अच्छे से याद करेंगे और तुम्हें होगा भी, ठीक है। इसको याद कैसे करोगे, शिफ्ट से याद रखना, शिफ्ट बेस से याद रखना, शिप क्या याद रखोगे, ट्रिक है ये, क्या है, शिप, शिप पैरा है ना, पैरा एनिलीन है ना, तो क्या याद करोगे, सिप पर रोज एनिलीन से याद रखोगे, सिप पर रोज, रोज याद रखना, रोज, रोज ऐसे अनिल, ऐसे तीन अनिल, क्या करोगे? ऐसे तीन अनिल, मतलब देखो शिप पर रोज ऐसे तीन अनिल, ऐसे से क्या होगा तुम्हें याद आएगा एसीटोन, ये दिख रहा है एसीटोन जैसा, C H three C H three C double bond O होता है ना, ठीक है। तो क्या होगा सी एच थ्री, सिर्फ पर रोज ऐसे अनिल क्या करते थे, वो लगाते थे क्लोराइड, क्लोरीन लगाते थे, क्लोरीन लगाते थे, क्या लगाते थे, एक क्लोरीन लगाते थे, तीन अनिल मिलके एक क्लोरीन लगाते। देखो रिएक्शन एकदम समझ समझ में आ जाएगी। शिप से याद रखोगे शिप्स, पर से याद रखोगे पैरा, रोज से याद रखोगे रोज एनिलीन पूरा का पूरा, ठीक है, रोज, ठीक, उससे याद रखोगे ऐसे, ऐसे अनिल मतलब एसीटोन वाले अनिल, एसीटोन वाले तीन अनिल क्या करते थे, एक क्लोरीन लगाते थे, एक क्लोरीन लगा देना, आंसर इतना अच्छा था, ठीक है। चलो ये होता है तुम्हारा सिप्स बेस, इसमें क्या होगा, एल्डिहाइड के साथ देगा लेकिन Ketone के साथ नहीं देगा। चलो एक और होता है वो देखो, एक होता है तुम्हारा ferric chloride test, ferric chloride test, जिसमें क्या होता है फिनॉल की प्रेजेंस शो करता है, फिनॉल की प्रेजेंस शो करता है किसी कंपाउंड के अंदर है नहीं, प्रेजेंस इन एनी कंपाउंड, समझ गए बात। किसी भी कंपाउंड के अंदर अगर एनिलीन प्रेजेंट है मतलब फिनॉल प्रेजेंट है तो क्या होगा, वो जो टेस्ट कौन सा देगा, फेरिक क्लोराइड टेस्ट वो देगा, वो पास करेगा। समझ गए इतना, ठीक है। चलो अब हम आते हैं वापस अपने क्वेश्चन पे, वो क्या कह रहे हैं देखो। अब क्या तुम्हारा एक है प्रोपेनल और एक है प्रोपेनोन, एक चीज और, एक टेस्ट और रह गया हमारा आयोडोफॉर्म टेस्ट, जो कि बहुत मेन टेस्ट है। क्या होता है, जब आयोडीन का मिक्सचर NaOH के साथ प्रेजेंट होता है, ठीक है, ये क्या करता है, ये ऑक्सीडाइज करता है, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है, और ये टेस्ट शो करता है तुम्हारा कौन सा, एल्डिहाइड भी शो करता है और Ketone भी शो करता है, ठीक है, एल्डिहाइड और Ketone भी शो करता है ये, एल्डिहाइड और Ketone, इतना समझ गए। लेकिन जो एल्डिहाइड Ketone है उनके पास एक मिथाइल ग्रुप होना चाहिए, क्या होना चाहिए, at least one methyl group is there, one methyl group should be there, should be there. क्या होना चाहिए भाई, आयोडीन मतलब आयोडो आयोडोफॉर्म होता है, C H C C H I three test, या फिर आयोडोफॉर्म रिएक्शन बोलते हैं उसको, या आयोडोफॉर्म टेस्ट बोल सकते हैं। उसमें क्या होता है, आई टू और सी ओ एन ए ओ एच का अपन सॉल्यूशन डालते हैं, जिसके कारण क्या होता है, वो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट शो करता है, ऑक्सीडाइजिंग रिएक्शन शो करता है। किसके लिए, एल्डिहाइड Ketone के लिए। लेकिन कंडीशन ये है कि एक मिथाइल ग्रुप तो मिनिमम प्रेजेंट होना ही चाहिए, मतलब कौन सा ग्रुप, सी एच थ्री की बात चल रही है इधर, सी एच थ्री ग्रुप एक तो प्रेजेंट होना ही चाहिए, इतना समझ गए हो, ठीक है। चलो अब हम आते हैं पूरे पॉइंट्स पे हमारे। देखो पॉइंट्स क्या है तुम्हारा, पहला प्रोपेनल और प्रोपेनोन, प्रोपेनल और प्रोपेनोन। देखो अब इसका जरा स्ट्रक्चर बनाओ, प्रोपेनोन कैसे बनेगा, C H three C double bond O C H three, ठीक है। प्रोपेनल कैसे बनेगा, C H three C H two और सी डबल बॉन्ड ओ और ये एच, दोनों एक एल्डिहाइड है एक Ketone है, दोनों शो क्या करते हैं क्या, आयोडोफॉर्म टेस्ट। लेकिन सी एच थ्री किसके पास है, इसके पास है, तो ये क्या करेगा, आयोडोफॉर्म टेस्ट, आयोडोफॉर्म टेस्ट ये पास करेगा, ठीक है, इतना समझ गए, ये आयोडोफॉर्म टेस्ट पास करेगा, पहली चीज। दूसरी चीज और क्या कर सकते हो, हमें पता है कि एल्डिहाइड जो है वो टॉलेंस रिएजेंट के साथ रिड्यूस हो जाता है, तो ये टॉलेंस रिएक्शन देगा, टॉलेंस रिएक्शन भी देगा ये, ठीक है। और क्या कर सकता है जरा बताओ, और ये फेलिंग्स टेस्ट दे सकता है क्या, हाँ बिल्कुल देगा, फेलिंग्स सॉल्यूशन के साथ ये भी फेलिंग्स टेस्ट देगा, क्या बनाएगा, रेड कलर, ठीक है। एफ से याद रखोगे क्या, फेल, फेल मतलब लाल हो गए, ठीक है। ये क्या होगा, फेलिंग्स टेस्ट, ये भी देगा। तो तीन टेस्ट से तुम इसको आइडेंटिफाई कर सकते हो कि कौन सा प्रोडक्ट क्या है, इतना समझ गए हो, ठीक है। टॉलेंस रिएजेंट के साथ ये क्या बनाएगा तो जरा बताओ, एक रिएक्शन तो हम कर ही लेते हैं, C H two C double bond O H, ये क्या करता है, इसको माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है, तो ये क्या बनाएगा, C H three C H two C O O negative, और तुम्हारा वही अमोनिया और वो सब नॉर्मल चीज़ें वो बाहर, वाटर और एक और क्या बचा तुम्हारा, अमोनिया वाटर, क्या बचा, क्या बचा, एजी, जो कि क्या करता है मेन सबसे ज्यादा सिल्वर क्या करता है, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट शो करता है। चलो देखो अब क्या तुम्हारा सेकंड, एसीटोफिनोन और बेंजोफिनोन, एसीटोफिनोन और बेंजोफिनोन। देखो अब एसीटोफिनोन क्या होता है, ओ सी एच थ्री, किस पे जुड़ा हो, बेंजीन पर। अब एक चीज तुम्हें सीधे दिख रही है, क्या दिख रही है, ये सी ओ होता है ना, एक चीज तुम्हें सीधे दिख रही है कि इसके पास सी एच थ्री है, क्या बेंजोफिनोन के पास होता है, वो चेक करते हैं। देखो ये है बेंजीन, इससे जुड़ा होगा तुम्हारा एक और बेंजीन, और होगा ये Ketone ग्रुप। तो देखो ये क्या शो करेगा, आइडोफॉर्म टेस्ट, आइडोफॉर्म टेस्ट देगा ये, ठीक है, इतना समझ गया। क्यों देगा, क्योंकि एक सी एच थ्री इनके पास प्रेजेंट है, लेकिन इसके पास कोई सी एच थ्री है कि नहीं, नहीं है, ये तो पूरा का पूरा कंपाउंड प्रेजेंट है इसके पास। कौन सा कंपाउंड, बेंजीन, आंसर, ठीक है। क्या होगा, ये आइडोफॉर्म टेस्ट देगा, इतना समझ गए हम। अब वापस आ जाओ किस पे, थर्ड पॉइंट पे, क्या है तुम्हारा, फिनॉल और बेंजोइक एसिड।
ठीक है, देखो फिनॉल और बेंजोइक एसिड, इसके लिए तो मैंने अलग से ही बताया था तुम्हें, एक अलग से क्या था, F E C L three test, ठीक है। फिनॉल जो है, फिनॉल जो है वो देगा F E C L three test, लेकिन सर बेंजोइक एसिड में भी तो फिनॉल ग्रुप होता है, होता है क्या? ठीक है चलो होता है, क्या मान लेते हैं हम बेंजोइक एसिड, ये भी तो एक तरीका का फिनॉल ही है, ये देखो बेंजीन है। तो होगा क्या, जब तुम फिनॉल को डालोगे, मतलब किसको, C six H five O H को, ठीक है, C six H five O H को, तो ये जो आयरन है ये कॉम्प्लेक्स बना लेगा, किसके साथ बनाएगा ये, फिनॉल के साथ। देखो वो कैसे बनेगा, फिनॉल कॉम्प्लेक्स ऐसे बनता है, कोऑर्डिनेशन स्फीयर, ठीक है, क्या बनाएगा ये, O C O H five C six, ठीक है, सिक्स कोऑर्डिनेशन नंबर, ठीक है, ये होगा three plus three H plus बाहर, थ्री एच सी एल बाहर, ठीक है, ये बनाएगा कौन सा, ये कौन सा है तुम्हारा, ये एच है ना, ये क्या तुम्हारा आयरन फिनॉल कॉम्प्लेक्स, ये सिक्स क्या है, ये थ्री क्या है, वो तुम्हें पता है। उसके बाद अगर हम बेंजोइक की बात करें, बेंजोइक की बात करें तो ये बनाता है कौन सा, फेरिक बेंजोएट। अब वो क्या होता है, वो क्या होता है, एफ ई, ठीक है, ये कितनी बार जोड़ता है, तीन बार, क्योंकि वैलेंसी तीन होती है उसकी हमें पता है। ये क्या होगा तुम्हारा, C six H five C O O, ठीक है, ये बनाता है तुम्हारा कौन सा, फेरिक बेंजोइक, बेंजोएट बनाता है ये, ठीक है, आयरन बेंजोएट या फेरिक बेंजोएट ये बनाता है। इसका कलर होता है थोड़ा बफ कलर, बफ कलर, ये कहता है, देता है तुम्हें red colour, red orange type का कलर देता है, ठीक है, ये देता है तुम्हें रेड कलर, तुम इससे डिफ्रेंशिएट कर सकते हो। इतना समझ गए हम। चलो एक हो गया इसका कौन सा, फेरिक टेस्ट, दूसरा कौन सा दे सकता है, अब इसका आंसर बता दो जल्दी से, ये तो तुम्हें पता होना चाहिए, जरा दिमाग लगाओ, पहले जाओ। एसिड जब किसी बेस के साथ रिएक्ट करता है तो क्या देता है, एच टू ओ, याद आ रहा है, और सॉल्ट। तो देखो इसमें से एसिड क्या है, नाम ही लिखा है बेंजोइक एसिड, तो देखो क्या बनाएगा, बेंजोइक एसिड, मतलब बेंजोइक सी ओ ओ एच, दूर लिख दिया इसको, प्लस अगर मैं इसको N A H C O three की प्रेजेंस में रिएक्ट कराऊं तो क्या देगा तुम्हारा ये, ये देगा बेंजीन सी ओ ओ एन ए, ये क्या है तुम्हारा सोडियम बेंजोएट, ये क्या है तुम्हारा सॉल्ट ही तो है, सोडियम बेंजोएट। अब ये बताओ एसिड जब बेस के साथ रिएक्ट करता है तो एक सॉल्ट बनता है, एक और वाटर निकलेगा, बहुत अच्छे, वाटर बाहर, ठीक है। तो ये वाली रिएक्शन भी देगा, सोडियम बाइकार्बोनेट रिएक्शन देगा ये, लेकिन फिनॉल नहीं देगा, फिनॉल नहीं देगा भाई, फिनॉल नहीं देगा, इतना भी स्ट्रांग नहीं है ये, ठीक है, इसके कारण ये नहीं देगा। तो दो चीज से हमने डिफ्रेंशिएट कर लिया। अब देखो नेक्स्ट पॉइंट क्या है हमारा, देखो नेक्स्ट पॉइंट क्या है हमारा, अब हमें देखना है बेंजोइक एसिड और इथाइल बेंजोएट। दिमाग लगा लो पुराना वाला, ठीक है। देखो क्या होगा, benzoic acid, benzoic acid C O O H, ठीक है, प्लस एक और क्या है तुम्हारा इथाइल बेंजोएट, ठीक है। तो ये क्या है तुम्हारा इथाइल ग्रुप जुड़ा हुआ है किस पे, C O O C two H five, ठीक है, इथाइल बेंजोएट, समझ गए ना ये बात, ठीक है। अब बताओ इसमें क्या होगा, इसमें क्या रिएक्शन होगी। इसमें भी अगर तुम सोडियम बाइकार्बोनेट के साथ कराओगे तो क्या होगा, यहां पर तो कोई भी रिएक्शन नहीं होगी, नो रिएक्शन, लेकिन यहां पर रिएक्शन होगी और क्या बनाएगा तुम्हारा भाई, सोडियम बेंजोएट। बना दो इधर, ये क्या देगा तुम्हें, सोडियम बेंजोएट। क्या होगा ये, सी ओ ओ एन ए, समझ गए ना, ये तो इजी था ना, ठीक है, इतना तो होगा अब इसमें। और कुछ हो सकता है क्या, और कुछ हो सकता है क्या, क्या ये आइडोफॉर्म देगा, सी एच सी दिख ही नहीं रहा, नहीं देगा। क्या ये टॉलेंस एजेंट देगा, कार्बोक्सिलिक एसिड है, कहाँ से दे देगा, एल्डिहाइड होता तो दे भी देता, ठीक है। चलो अब देखते हैं हम नेक्स्ट वाला हमारा कौन सा है, हमारा है पेंटेन टू ओन और पेंटेन थ्री ओन। चलो ये देखो, देखो पेंटेन टू ओन मतलब देखो इधर सी एच थ्री सी क्या है वो, सेकंड पे ओन है, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, C H two C double bond O, ठीक है। ये क्या है, ये थ्री ओन बन रहा है, देखो वन टू थ्री, ये होगा C H two C H one two three four, ये फाइव सी एच थ्री, ये होगा तुम्हारा पेंटेन थ्री ओन, ठीक है। अब यहाँ पे बात करो पेंटेन टू ओन की, C H three C double bond O C H two C H two चार और ये पांच, ये हो गया तुम्हारा टू ओन और ये हो गया तुम्हारा थ्री ओन। आंसर तुरंत आना चाहिए। वो वाला रीजन का नाम बताओ जो दोनों चीजें देता है, एल्डिहाइड के साथ भी और Ketone के साथ भी। आंसर बता दो अब जल्दी से, कौन सा है, कौन सा है, आइडोफॉर्म, ठीक है। ये कौन सा टेस्ट देगा, आइडोफॉर्म टेस्ट, आइडोफॉर्म टेस्ट ये देगा। इस टेस्ट में निकलता क्या है ये तो बताओ जरा। इस टेस्ट में निकलता है तुम्हारा सी एच आई थ्री निकल जाता है और वो क्या कर देता है, उसको ऑक्सीडाइज कर देता है। बहुत अच्छे, ठीक है। अब जिसकी प्रेजेंस में करा रहे हो, अगर हमने एन ए ओ एच की प्रेजेंस में कराई है तो वो बन जाएगा। चलो हम देख लेंगे, इसमें बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं है। देखो अब क्या है, कौन सा वाला देगा कौन सा नहीं देगा, हमें ये आंसर चाहिए। यहां पर सी एच थ्री है, यहां पर सी एच टू है, यहां पे सी एच टू है, तो ये वाला तुम्हें क्या देगा, iodoform test, N A I two I two और एन ए ओ एच की प्रेजेंस में, ठीक है। तो देखो एक बार हम प्रोडक्ट देखते हैं क्या बनता क्या है, ठीक है। देखो प्लस आई टू और अगर मैं एन ए ओ एच की प्रेजेंस में कराता हूं तो क्या करता है, ये ऑक्सीडाइज करता है। ऑक्सीडाइज करेगा तो ये बताओ Ketone को ऑक्सीडाइज करने पे क्या बन जाएगा भाई, ठीक है, कि देखो Ketone को जब तुम ऑक्सीडाइज करोगे तो क्या बनेगा, आंसर है क्या होगा, आंसर मिला, ठीक है, क्या होगा, यहां से ये टूटेगा है ना, और ऑक्सीडाइज होने पे ये क्या देगा तुम्हें, सी एच थ्री आई तो हमें चलते चलता ही है, सी एच थ्री आई नहीं, क्या होता है वो C H I three, triiodomethane का सॉल्यूशन है वो, ठीक है, ट्राई आयोडोमीथेन का सॉल्यूशन तुम्हें मिलेगा C H I three plus, oxidise करेगा, क्या मिलेगा, ऑक्सीडेशन। देखो यहाँ पे एक जुड़ जाएगा ओ, किसकी प्रेजेंस में हो रहा है, एन ए की प्रेजेंस में, तो ये हो जाएगा N A O C double bond O, ठीक है, कार्बोक्सिलेट आयन बन रहा है ना ये, अब C H two C H two C H three, answer ये होगा तुम्हारा आयोडोफॉर्म टेस्ट। आयोडोफॉर्म में कलर कौन सा होगा, येलो कलर, ठीक है, समझ गए इतना। चलो ये वाला टेस्ट होगा तुम्हारा। अब देखते हैं हम नेक्स्ट, देखो नेक्स्ट क्या, सिक्स्थ, बेंजल्डिहाइड और एसिटोफेनॉन, इसका आंसर तुरंत दे दो यार अब, ठीक है। क्या होगा देखो, ये होगा बेंजीन, बेंजल्डिहाइड और एसिटोफेनॉन। एसिटोफेनॉन मतलब अभी तो देखा था हमने ये वाला, आंसर तो आ जाना चाहिए अब तक, C double bond O C H three, ये देखो सी एच थ्री क्या देगा अभी ये, आइडोफॉर्म टेस्ट, आइडोफॉर्म टेस्ट ये तुम्हें मिल जाएगा, ये मिल गया तुम्हें आइडोफॉर्म टेस्ट। बनेगा क्या क्या, बॉन्ड टूट जाएगा इधर से, ठीक है, ये इसको कर देगा ऑक्सीडाइज, इससे जुड़ जाएगा तुम्हारा iodine, oxidise in the presence of NaOH, तो क्या बनेगा आप आंसर बता दो। ये देखो क्या बनेगा तुम्हारा, ये हो गया benzene, C double bond O, यहाँ पे Na है कि नहीं, यहाँ पे Na plus C H I three triiodomethane, और बाकी के प्रोडक्ट तुम्हारे बाहर। ये होगा तुम्हारा आइडोफॉर्म टेस्ट। कौन सा कलर देगा ये, येलो पीपीटी, कौन सी देगा, येलो पीपीटी। सिजिप्स में कौन सी मिलती है, पेल येलो पीपीटी। समझिए बात, कलर याद रखना, कोई ज्यादा वो नहीं है, ठीक है, इजी ही है। इसके बाद है तुम्हारा एथेनल और प्रोपेनल, एथेनल और प्रोपेनल, चलो आंसर बता दो इसका जल्दी से। देखो लास्ट क्या है तुम्हारा एथेनल और प्रोपेनल, ठीक है, इसका नाम जल्दी से बता दो आप कैसे देगा। ये होगा C H three C double bond O और ये एच, ये होगा। प्रोपेनल क्या होगा, C H three C H two C double bond O और ये एच, ये होगा प्रोपेनल, ठीक है। अब इसका नाम जल्दी से बता दो कौन सा टेस्ट देगा, ठीक है। हमें बस ये दिख रहा है तुम्हें क्या, इसके पास मीथेन ग्रुप है, मिथाइल ग्रुप है, नहीं है, no methyl group, no methyl group, तो कौन सा टेस्ट देगा, यहां पर मिथाइल ग्रुप है, ठीक है। तो चलो इसका मैं सीधे लिख रहा हूं क्या बनता है, लेकिन टेस्ट का नाम तुम बताओगे। यहां पे बनेगा सी एच आई थ्री, इसका नाम होता है ट्राई आयोडो मीथेन, ट्राई आयोडोमीथेन ये बनता है तुम्हारा। और एक चीज है इसके अंदर, इस टेस्ट के अंदर जो इसको ऑक्सीडाइज कर देती है, उसका नाम बता दो तुम। ये क्या बनेगा, इतना तो टूट जाएगा, और क्या बनेगा ये फिर H C O O N A, answer. ये भी लिख दे रहा हूं मैं कि I two plus N A O H की प्रेजेंस में होता है सॉल्यूशन, ठीक है। येलो कलर मिलता है, टेस्ट का नाम तुम बता दो, यहाँ पे मैं छोड़ रहा हूं इसको, ठीक है। टेस्ट का नाम तुम बताओगे मेरे को। ये वाला बस बचा है, बाकी सब हम कर चुके हैं, ये भी बचा नहीं है, पूरा आंसर ही बता दिया मैंने। तो उम्मीद है कि उसका आंसर तुमने बता दिया होगा भाई, और नहीं बताया तो सुन लो, वो आयोडोफॉर्म टेस्ट था तुम्हारा, ठीक है, ज़्यादा कंफ्यूज मत हो। लेकिन अगर ध्यान से पढ़ा होगा तो तुमने उसी टाइम सोच लिया होगा कि हाँ ये आयोडोफॉर्म टेस्ट ही है, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, हम देखेंगे आपको अगले वाले वीडियो में और मिलेंगे फिर से वहाँ। LearnoHub फ्री है पर बेस्ट है जहाँ।